एनबीसीसी स्टॉक एक सौ रुपए से लगभग एक सौ दस रुपए पर आ चुका है, यानी कि हायर लेवल से लगभग 40 परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। पर मुझे लगता है इस स्टॉक के अंदर अभी भी काफी पेन बाकी है, यानी कि ये स्टॉक आपको नियर टर्म में भी और गिरावट दिखा सकता है, यानी कि ये स्टॉक डबल डिजिट में आपको आता हुआ दिख सकता है, पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जिस तरीके से इस कंपनी को नए नए ऑर्डर मिल रहे हैं, लगातार इसकी ऑर्डर बुक का एक्सपेंशन हो रहा है, फंडामेंटली फाइनेंशियली ये कंपनी स्ट्रांग दिखाई दे रही है, मुझे लगता है इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म व्यू काफी पॉजिटिव दिखाई देता है। वैल्यूएशन के लिहाज से भी देखें इस कंपनी के अंदर काफी गैप है, पर नियर टर्म में कंपनी आपको गिरावट दिखा सकती है, यानी कि आप इस कंपनी के अंदर नियर टर्म में गिरावट के लिए तैयार रहिएगा। और जिस तरीके से बाजार के अंदर अभी स्टेबिलिटी नहीं दिखाई दे रही है, बाजार अगले हफ्ते में भी आपको बड़ी गिरावट दिखाने की क्षमता रखता है। जी हाँ, स्मॉल कैप मिड कैप शेयरों में जिस तरीके की गिरावट चल रही है, मुझे लगता है वो नेक्स्ट वीक में आपको एक्सटेंड होती हुई दिखाई देगी। मार्च का तीसरा हफ्ता भी आप लोगों के लिए काफी पेन भरा हो सकता है और चुनाव के <clears throat> और चुनाव की डेट रिलीज होने के बाद मुझे लगता है बाजार में थोड़ा सा भी और पेन आपको दिखाई देगा। मार्च के बाद बाजार आपको घूमता हुआ दिखेगा और उस कंडीशन में आप देखिएगा एनबीसीसी का शेयर भी अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है अपने फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल के आधार पर। तो अगर आप इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हैं, आज इस वीडियो को जरा ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है शॉर्ट टर्म में आप इस कंपनी को लेकर घबराएं और पैनिक सेलिंग कर दें। आपको कतई भी इस कंपनी के अंदर पैनिक सेलिंग करने की जरूरत नहीं है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एनबीसीसी एक गवर्नमेंट कंपनी जो मार्केट फ्लेवर, यानी कि जिसके अंदर रिटेल इन्वेस्टर ने दबकर इन्वेस्ट किया, और ये कंपनी देखा जाए पास्ट में जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है इस कंपनी ने। रिटर्न के हिसाब से भी देखें तो काफी पैसा इस कंपनी ने बनाकर दिया, पर जब से पीएसयू, स्मॉल कैप और मिड कैप कंपनियों को लेकर माहौल बिगड़ा है, इस कंपनी के अंदर भी बड़ी जबरदस्त गिरावट देखने को मिली है और काफी लोग बाग इसके अंदर हायर लेवल पर फंस गए हैं, जिन्होंने इस कंपनी के फंडामेंटल और फाइनेंशियल्स को नहीं समझा है। मुझे लगता है वो इस कंपनी को लेकर काफी घबराए हुए हैं। तो आज भी इस कंपनी को लेकर वीडियो बनाने का एक ही कारण है, आप लोगों तक इस कंपनी के फैक्ट्स को पहुंचाना। अगर आप इस कंपनी को फंडामेंटली फाइनेंशियली समझ जाएंगे, मुझे लगता है आप अपने डिसीजन को लेने में सक्षम हो जाएंगे। इस कंपनी के अंदर आपको स्टे करना है या नहीं, आपको इसका जवाब मिल जाएगा। दरअसल एनबीसीसी के लिए काफी पॉजिटिव माहौल चल रहा है। पचपन हजार करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक पर थी ये कंपनी आज से तीन महीने पहले, और जिस तरीके से इस कंपनी को लगातार नए नए ऑर्डर मिलते जा रहे हैं, मुझे लगता है इसकी ऑर्डर बुक सत्तर हजार करोड़ को पार कर चुकी है।
एक सौ दस रुपए के आसपास देखें तो लगभग 19 से बीस हजार करोड़ की मार्केट कैप वाली ये कंपनी, जिसके बिजनेस मॉडल की भी बात करें, asset light business model, debt free ये कंपनी, रिटर्न ऑन इक्विटी के हिसाब से भी देखें डबल डिजिट आरओई वाली कंपनी, और इस कंपनी को देखा जाए ऑर्डरों की कमी नहीं है। आज भी अगर रेवेन्यू के हिसाब से देखें अगले तीन साल का काम इस कंपनी के पास अपनी ऑर्डर बुक में दिखाई दे रहा है। और कंपनी जिस तरीके से गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स को बिल्डिंग बनाने का कारोबार करती है, कंपनी जिस तरीके से स्टेट सेक्टर में कारोबार करती है, मुझे लगता है इस कंपनी के लिए आगे भी ऐसा ही माहौल बना रहेगा। कंपनी को ज़्यादातर ऑर्डर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से आते हैं या आप कह सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट से आते हैं, जिसके कारण इसको पेमेंट से रिलेटेड भी कोई इशू नहीं है। एसेट लाइट बिजनेस मॉडल होने की वजह से कंपनी को ज़्यादा फंड की भी जरूरत नहीं होती। तो मुझे लगता है एनबीसीसी का जो बिजनेस मॉडल है लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी सस्टेन बिजनेस दिखाई देता है। फिर वैल्यूएशन के लिहाज से भी बताया मैंने आपको, उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास की मार्केट कैप वाली ये कंपनी और सत्तर हज़ार करोड़ की ऑर्डर बुक, तो उसका भी मैच करके देखें तो वैल्यूएशन भी काफ़ी कंफर्ट है। इस कंपनी के अंदर आने वाले समय में तेजी का एक नहीं अनेक कारण है, जो कि मैंने आपको बताया। और दूसरा, जिस तरीके से गवर्नमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर फोकस है, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर गवर्नमेंट नए नए ऑर्डर दे रही है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हो या स्टेट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हो, जिस तरीके से नए नए बिल्डिंग्स बना रहे हैं उसका फायदा इस कंपनी को सीधा सीधा मिल रहा है। यानी कि अगर लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से आप इस कंपनी के अंदर बैठे हैं तो आपको इस कंपनी के अंदर सीटेड रहना चाहिए। ये कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है और जैसा मैंने आपको बताया डबल डिजिट आरओई वाली ये कंपनी आपको आगे री रेट होती हुई दिख सकती है। एक बार जब यहाँ से मार्केट का माहौल चेंज होगा, आप मार्च मार्च तक रुक जाइए, पीएसयूज आपको फिर से दौड़ते हुए दिखाई देंगे और जिन पीएसयूज के अंदर वैल्यूएशन है तो उनके अंदर तो आपको फिर से एक रैली दिखाई देगी। मुझे लगता है एनबीसीसी के अंदर वो दम है, अगर पीएसयू के अंदर रैली दोबारा से स्टार्ट होगी तो ये कंपनी उस तेजी को लीड कर सकती है। और वैल्यूएशन के लिहाज से बार बार मैं आपसे कह रहा हूँ इस कंपनी के अंदर कंफर्ट है, यानी कि जो लोग एनबीसीसी के अंदर फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं, मुझे लगता है उन्हें इस कंपनी के अंदर स्टे इन्वेस्टेड रहना चाहिए थोड़ा लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से। ये कंपनी आपको धोखा नहीं देगी अपने फाइनेंशियल्स फंडामेंटल्स और सेक्टर के अंदर पॉजिटिव माहौल और साथ ही साथ ऑर्डर बुक के दम पर, क्योंकि एग्जीक्यूशन को लेकर भी अब कंपनी बड़े अच्छी तरीके से ऑर्डर एग्जीक्यूट कर रही है, यानी कि इसके सेल्स पर भी ऐसे ही आपको उछाल दिखाई देगा। एनबीसीसी को लेकर मेरा आपके साथ बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर व्यू है कि अगर आपके पास ये कंपनी है आप इसको होल्ड कीजिए, और अगर आपके पास फंड है और ये कंपनी डबल डिजिट में आती है और आप इस कंपनी को लेकर लॉन्ग टर्म के व्यू के हिसाब से पॉजिटिव हैं और आपकी भी रिसर्च कहती है कि एनबीसीसी के अंदर तेजी आ सकती है, इस कंपनी की तरफ देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ एनबीसीसी को लेकर आज आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा, इसके फ्यूचर के बारे में जानने को मिला होगा, और शॉर्ट टर्म में अगर आपको इस कंपनी को लेकर डर लग रहा है तो वो डर आपका इस वीडियो को देखने के बाद दूर हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।